खबर बढ़वानी से कोरोना को लेकर शहर सहित प्रदेश के कई जिलों में लॉप डाउन किया गया कोरोना और बचाव के लिए शासन प्रशासन पूरी तरह अलट है वही लोग भी दुकाने बंद कर घरों में कैद नजर आ रहे हैं वही लोग कोरोना से बचाव के लिए आध्यात्म की और भी जुक रहे हैं इस बीच शहर में पवित्र ग्रंथ रामायम के बाल कांड में बाल निकलने के मामले सामने आ रहे हैं शहर में कुछ लोगों के यहां रामायम में बाल कांड के अध्याय में बाल दिखाई दिये हैं शहर के MG रोड निवासी संजे सोनी ने बताया कि उन्हें बाहर गाउं से रिष्टेदारों के फोन आये थे कि रामायम के बाल कांड में बाल निकल रहे हैं आईए जानते हैं संजे सोनी इस बारे में क्या कहते हैं? बाल मिल रहे हैं अब मुझे ऐसा लगा कि ये ऐसी बात होगी अपवा अगेरा बगर जब मैं फालतू बेटादा घर पे तो मैंने रामायन निकल वाई और उसमें मैंने देखा तो वास्ताओं में उसमें दो बाल दिखे और बाल कान के अंदर ही दिखे अपने हाँ पर जैसे 56-57 पेज़ पे मिला है बाकी बाल कान उसमें जो भी है 15-20 पेज़ के उसके अंदर कहीं भी मिल रहा है और मैंने जैसा और भी लोगों को बताया था तो उनके यह भी मिला है सर ये तो क्या है विज्ञानिक कारण तो नहीं हो सकता आस्चेरे की बात है एसा हर रामायन में पूरानी से पूरानी में मिल रहा है और मतलब साबीत हो रहा है कि उसके अंदर है अब इसका जो इस्वरिय सक्ति बोले इसको बजरंग बली की सक्ति है या सिर्राम भगवान क सक्ति है और अभी जिसे नव रात्री और राम नव में भी आने वाले हैं तो उसका कुछ भी एक क्लू हो सकते है क्या बोलते है उसको कुछ भी ऐसा इस्वरिय सक्ति हो सक्ति है एसा मेरा अनुमान है सर यह वाइरस वेसे तो देखो मोधी जी ने बोल रखा घर के अंदर और प्रसासन बहुत इस पर ध्यान दे रही है वह तो बहुत जरूरी है बगी मेरा मानना है कि भगवान और इश्वर का नाम भी लेने से यह आपदा दूर होती है और होगी और मेरा मानना है कि अगर यह इस समय बाल निकल रहा है मतलब यह जो घटना हो रही है तो अपन एक यह भी कर सकते हैं कि रामायन का पाठ अभी राम नौ में भी आ रही है और नौ दूर का में करें और इस आपदा से बचा जा सकता है खबर भारतवर्ष के लिए बढ़वानी से सचिन राठोर की रिपोर्ट अपने शहर अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और हाँ पैल आइकन दबाना न भूल क्योंकि खबर हमारी पैसला जनतंत्र का